नमस्कार मैहूर विशी जैन आप देख रहे हैं राशी फल 2021 चर्चा करेंगे दर्शकों इस वीडियो में व्रिश्चिक राशी की जिसे हम स्कॉर्पियो कहते हैं करोडों लोगों की स्कॉर्पियो राशी हो सकती है लेकिन आप अपनी चंद्र राशी या फिर नाम राशी के अधार पर इस भविश्यफल से जोड सकते हैं शुरुवात करेंगे कारिकरम की आपके मनी मैक्रस के साथ जिहां इस वर्ष आपकी आर्थिक स्थिती बेहतर रहेगी साल के शुरुवाती महीनों में आपको इसके संकेत मिलने शुरू हो जाएंगे इन्वेस्टमेंट से आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं लेकिन आपकी मैई के महीने में आर्थिक स्थिती कुछ कमजोर रहेगी मैं कहूंगी इस दोरान आप अपने खर्चों पर कंट्रोल करें, इस दोरान आप शेर बाजार में भी किसी तरह का इंवेस्टमेंट ना करें हाँ कहीं से आर्थिक मदद मिल सकती है या फिर ये हो सकता है कोई पैतरिक संपत्ती को बेचने से आपको लाब मिले ये सितारे ज़रूर इंगित कर रहे हैं जो आपकी financial status को पहले के मुकाबले और ज़्यादा मजबूत करने में सहायक साबित होंगे दर्श को चर्चा करते हैं व्यापारी वर्ग की उन्हें ये राय दी जाएगी कि इस साल की शुरुवात में वो निवेश करें उनके लिए कुछ तम समय है आपको हो सकता है कहीं विदेशों से भी कोई नए projects मिलें अगर आपको धनकी जरूरत होगी तो वो पैसे भी आपकी जरूरत है वो मई तक पूरी हो सकती है क्यूंकि अगर आपने कोई loan के लिए अपलाई किया है तो वो मई तक आपको मिल सकता है देखिए अगर आपने पिछले वर्ष में कोई कर्जे लिये हैं तो इस साल आप वो कर्जा चुका देंगे साल के मध्य में आप इस साल कर्ज लेने से बचें क्योंकि अगर आप कर्ज के लेंदेन में पढ़ गये ना तो वक्री ग्रोहों की वज़े से ये कर्जा बहुत लंबा हो जाएगा और फिर चक्रवर्ती बयाज के रूप में आपको चुकाना पड़ सकता है नौकरी वर की बात करते हैं मई माह में आपको बहुत कैरफुल रहना है क्योंकि अच्छी भली नौकरी से आप हाथ धो सकते हैं जी हाँ, अगर आप कोई नौकरी नई तलाश कर रहे हैं, तो आप अक्टूबर तक कोई भी नौकरी की तलाश ना करें, क्योंकि आपको धोका मिल सकता है, वहीं अब हम चर्चा करेंगे इस वर्ष 2021 में व्रिश्चिक राशी वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, आपके उपर माता-पिता का आशिरवाद बनेगा, ये साल अगर आपको आर्थिक मदद की कहीं से जरूरत होगी, तो वो भी पूरी होगी, या इनफाथ ये भी हो सकता है, कि आपके पैरेंट्स ही आपको आर्थिक मदद को आपकी पूरा कर दें, इस साल ग्रह गोचर ये जीवन की, विवाहिक जीवन आपका नॉर्मल रहेगा, लेकिन आपस में आप एक दूसरे से जादा उमीद ना करें, वर्ष के मद्य में किसी दूसरे की बज़ह से जो ये खटाव है, खटास है, तनाव है, खिचाव है, इसकी बज़ह से आपका पारिवारिक सकून छिन सक मैं ये कहूंगी कि अगर आपकी लाइफ में आपको कोई पुराना साथी मिलता है, तो आप उसे अपने साथ ना जोड़ें, आप दर्शे को चर्चा करते हैं वर्षिक राशी के जातकों की हेल्थ की, इस साल अपनी हेल्थ पर आपको बहुत ध्यान देने की जरूरत होगी वर्ष के अंत में तो योग ऐसे भी बन रहे हैं कि कोई दुरगट ना हो या देखिए जब ऑक्टूबर में मंगल नीच के होंगे तब आपको जो है होस्पिटलाइज भी होना पड़ सकता है, ऐसे में आप साथान रहें, आप वहीकल भी जब ड्राइव करें, अगर आस उपायों की, अगर आप व्रिशिक राशी के जातक है, तो किसी भी पशू के चमड़े से बनी हुई कोई भी वस्तु का उपयोग बिल्कुल ना करें, साथ ही साथ उन्हें इस वर्ष खरीदे भी नहीं, आपको नुकसान होगा, गर्मी के दिनों में आप क्या करें, जर कोने के आभूशन पहनने की कोशिश करें, आपको देखिए कितना लाब होगा, ऐसे ही अन्य जानकारियां हासिल करने के लिए दर्श को आप देखते रहें, OTT इंदिया टीवी का खास जोत शो और हाँ, OTT इंदिया टीवी का आप आप अब ही डाउनलोड करें, ताकि हर का का वीडियो आप देख पाए, इतना ही नहीं, फिल्म, वेब सीरीज, एंटर्टेनमेंट, म्यूजिक, हेल्थ, करियर, भक्ती, एजुकेशन, लॉव, डिफेंस, नेचर, पब्लिक सर्विस, हर तरहा के खास प्रोग्राम, न्यूज, डॉक्युमेंटरी, सब कुछ है, यहा याद रखे OTT इंडिया, इसके लिए आप हमारे साथ Facebook पे, Twitter पे, YouTube लिंक डाउन करें, उस पर जुडें, साथी साथ आप डाउनलोड करें, आपका पसंदीदा OTT प्लाटफॉर्म, OTT इंडिया TV